जय हिंद दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो कृपया सब्सक्राइब करें। मैं और नई ऑडियो बुक लाता रहूँगा। तो चलिए सुनते हैं यह कहानी, दीक्षा। खंड दो। चक्रवर्ती सम्राट दशरथ की राजसभा सूर्यवंशी राजाओं के गौरव के अनुकूल सुसज्जित थी। दशरथ अपने सिंहासन पर बैठे थे। निकट ही मंत्रिपरिषद उपस्थित थी। सामने एक उच्च स्थान पर वशिष्ठ एवं उनके अनुयायी ब्राह्मण बैठे थे। दूसरी ओर वामदेव और उनके शिष्य। एक ओर सेनापति थे, दूसरी ओर सामंत। राजसभा में पूर्ण शांति थी, जैसे चलती हुई बात कहीं रुक गई हो और किन्हीं कारणों से सभा स्तब्ध रह गई हो। सहसा उसने स्तब्धता को भंग करता हुआ सम्राट का स्वर गूंजा तो गुरुदेव का क्या आदेश है? वशिष्ठ ने सारी राजसभा का मौन निरीक्षण किया और अंत में अपने नेत्र सम्राट के चेहरे पर टिका दिए, जैसे वाणी से ही नहीं, वह अपनी आँखों से भी बहुत कुछ कहना चाहते हों। उनकी वाणी गंभीर, ठहरी हुई तथा पूर्णतः आश्वस्त थी। सम्राट का विचार अति उत्तम है, राम का विवाह कर दिया जाना चाहिए। वह ब्रह्मचर्य की आयु पूर्ण कर चुके हैं, किंतु सम्राट को विवाह संबंध स्थापित करते हुए अपने वंश के अनुकूल समाधि की खोज करनी चाहिए। इस विषय में यदि मेरी इच्छा जानना चाहें तो मैं कहूँगा कि सम्राट यदि किन्हीं राजनीतिक कारणों से भी चाहें तो राजकुमार का विवाह पूर्व के व्रात्यों में न करें, जिन्होंने वैदिक कर्मकांड का त्याग कर स्वयं को ब्रह्मवादी चिंतन में विलीन कर भ्रष्ट कर लिया है। सम्राट राजनीति का अपना महत्व है, किंतु आर्य जाति के रक्त, संस्कृति एवं विचारों की शुद्धता का महत्व उससे भी कहीं अधिक है। पूर्व के अतिरिक्त दक्षिण में भी ऐसा कोई राजवंश मुझे नहीं दिखता जो रघुकुल का उपयुक्त समधि हो सके। केवल उत्तर एवं पश्चिम वशिष्ठ रुक गए। उनकी आँखें सम्राट के मुख से हटकर उस प्रतिहारी पर जम गई थीं, जो राजसभा की कार्यवाही के मध्य भी कोई आवश्यक सूचना निवेदित करने के लिए सम्राट के सम्मुख उपस्थित हुआ था। निश्चय ही समाचार अत्यंत आवश्यक था, अन्यथा वह इस प्रकार कार्यवाही के मध्य में सभा भवन के भीतर प्रवेश करने का साहस न करता। वशिष्ठ के साथ साथ प्रत्येक उपस्थित व्यक्ति का ध्यान प्रतिहारी की ओर आकर्षित हो चुका था। सम्राट की अनुमति पाते ही प्रतिहारी ने निवेदन किया, सम्राट, द्वार पर स्वयं आर्य विश्वामित्र अपनी शिष्य मंडली के साथ उपस्थित हैं। विश्वामित्र, राजसभा में उपस्थित प्रत्येक चेहरे ने कोई न कोई प्रतिक्रिया व्यक्त की। सबसे अधिक प्रभाव बूढ़े सम्राट दशरथ पर हुआ। विश्वामित्र निष्प्रयोजन नहीं आते। नारद के समान भ्रमण उनका स्वभाव नहीं है, विशेषकर दशरथ की राजसभा में, जहाँ राजगुरु के आसन पर वशिष्ठ बैठे हैं। उन्हें सादर लेवा लाओ। दशरथ ने उच्च किंतु कंपित स्वर में आदेश दिया और अगले ही क्षण जोड़ दिया, ठहरो, मैं स्वयं चलता हूँ।
इससे पूर्व कि राजसभा का कोई अन्य सदस्य उठकर बाहर जाने का निर्णय कर पाए, सम्राट स्वयं उठकर बाहर चले गए। दशरथ वचन देने में पहले के समान दृढ़ नहीं रह पाए। रावण उनका ही नहीं, संपूर्ण देवलोक का आतंक था, वह जानते थे। ताड़का, मारीच और सुबाह के विरोध का अर्थ था रावण का विरोध। रावण से उन्हें लड़ना होगा। उस रावण से दशरथ को लड़ना होगा, जिससे इंद्र भी डरते हैं। दशरथ का मन कहीं डोल गया था, पर द्वंद्व का क्या लाभ? वह वचन हार चुके थे। दशरथ ने कई क्षण सोचने में लगा दिए। कुछ समय तक शून्य में घूरने के पश्चात बोले, सीमांत चौकी पर सेनानायक बहुलाश्व स्वयं वर्तमान है। क्या उसने आपकी सहायता नहीं की अर्शिवर? दशरथ के स्वर में आत्मबल नहीं रह गया था। वह केवल अपने स्वार्थों की रक्षा कर रहा है सम्राट। विश्वामित्र अत्यंत कटु स्वर में बोले, और ऐसे लोग न्याय की रक्षा नहीं कर सकते। दशरथ ने अगला प्रश्न नहीं किया। विश्वामित्र ने सोचा, संभव है दशरथ बहुलाश्व के कृत्यों से पूर्व परिचित हों। तभी तो उन्होंने यह नहीं पूछा कि आर्शी के इस आरोप का क्या प्रमाण था। इस बार जब दशरथ बोले तो उनका स्वर अत्यंत संकुचित था। मैं स्वयं अपनी चतुरंगिनी सेना लेकर आपके आश्रम की रक्षा करूँगा, आर्शिवर। दशरथ के शब्दों में जितनी तत्परता थी, उनकी वाणी तथा आकृति में उसका सर्वथा अभाव था। विश्वामित्र हंस पड़े, इतना कष्ट न करो सम्राट, मैं तुम्हें और तुम्हारी चतुरंगिनी सेना को लेने नहीं आया हूँ। तुम्हें अपनी अयोध्या की रक्षा करने के लिए भी सेना की आवश्यकता पड़ेगी। राजधानी तुम्हारे लिए अत्यंत आवश्यक है और तुम राजधानी के लिए अपनी आयु और क्षमता को पहचानो राजन। वन्य जीवन तुम्हारे लिए असहनीय है सम्राट। मेरे यज्ञ की रक्षा के लिए केवल दस दिनों की अवधि के लिए तुम अपने राम को मुझे दे दो। दशरथ एकदम सन्नाटा खा गए। राम राम राक्षसों से लड़ने जाएँगे। जिन राक्षसों के अत्याचारों को देखते हुए भी वह उनकी सदा उपेक्षा करते रहे, उनसे लड़ने के लिए वह अपने राम को कैसे भेज सकते हैं? किस बुरी घड़ी में तुम आए विश्वामित्र? मैं तो अपनी छोटी सी गृहस्थी में प्रसन्न था। कोई बड़ी आकांक्षा लेकर जोखिम का काम मैंने नहीं सोचा था। पर अब अपने राम को राक्षसों के मुख में धकेल कर मैं स्वयं को नहीं बचाना चाहता। दशरथ की आँखें डबडबा आईं, अत्यंत दीन स्वर में बोले, आरपीवर, जिस रावण से मैं जीवन भर डरता रहा, जिसके भय से मैंने रघुवंश की पराजय के प्रतिशोध की बात कभी नहीं सोची, उसके विरुद्ध मैं अपने पुत्र को कैसे भेज दूँ? मेरा राम अभी कुल पच्चीस वर्षों का है। मैं तो उसके विवाह की बात सोच, विश्वामित्र ने बात पूरी नहीं होने दी। दशरथ, आर्य सम्राट, अब क्या छोटी बालिकाओं के समान गड्ढे गड़िया का ही खेल खेलते रहेंगे? इस आर्यावर्त के भविष्य के विषय में सोचने का दायित्व किसे सौंप दिया है तुम लोगों ने? दशरथ की आँखों से दो आँसू छू पड़े। मेरे पुत्र की रक्षा करो आर्षि श्रेष्ठ, उसे असमय काल के मुख में मत धकेलो।
विश्वामित्र कच स्तब्ध है। कितना प्रेम है दशरथ को राम से, और उन्होंने क्या सन रखा था? तो क्या उनकी वे सूचनाएँ गलत थीं? क्या अयोध्या से सिद्धाश्रम तक जाते जाते तथ्य बदल जाते हैं? और यदि दशरथ के विषय में सूचनाएँ गलत थीं तो राम के विषय में प्राप्त तथ्य गलत हो सकते, किंतु उनकी स्तब्धता टिकी नहीं। दशरथ का प्रतिश्रुत होकर इस प्रकार आनाकानी करना, दशरथ क्या समझता है उन्हें? क्या वे यह अपमान सह जाएँगे? विश्वामित्र के नेत्र क्रमशः रक्तिम हो उठे। वे अपना दीर्घ परीक्षित आत्मनियंत्रण खो चुके थे। वे भूल गए कि वे दशरथ की राजसभा में बैठे हैं। आज उन्हें वह सत्य कह ही देना होगा, जिसे वे शब्दों में अभिव्यक्त करना नहीं चाहते थे। देश और काल का भान उन्हें नहीं था। इस समय वे शुद्ध सत्य थे, कर्तव्य थे। दशरथ, विश्वामित्र के उग्र स्वर से राजसभा थर्रा उठी। वीर तो तुम्हें मैं नहीं ही मानता था, किंतु आज तुम यह सिद्ध करना चाहते हो कि तुम अपने वचन की रक्षा भी नहीं कर सकते। तुम्हारा नाश बिना सोचे समझे वचन दे देने की इसी आतुरता से होगा, दशरथ। जितने भी आर्षि मुनि, चिंतक बुद्धिजीवी सत्य और न्याय की रक्षा के लिए रघुवंशियों की ओर देखा करते थे, उन सबको तुमने अपने आचरण से हताश कर डाला है। आज कोई भी व्यक्ति तुमसे न्याय के नाम पर कोई अपेक्षा नहीं रखता। यह मेरी ही मूर्खता थी कि मैं तुमसे इतनी बड़ी आशा लेकर आया। लोग ठीक कहते हैं, दशरथ का राज्य उसके अपने प्रासादों के भीतर भी शायद नहीं है, वहाँ कैकेयी का राज्य है। राशिवर, दशरथ ने कातर स्वर में टोका, आज मुझे कह लेने दो दशरथ। विश्वामित्र बोले, हम बुद्धिजीवियों ने अनासक्त होकर तुम्हें शासन सौंप दिया तो तुम सत्ताधारी यह समझते हो कि सामान्य प्रजा तुम्हारे भोग के साधन जुटाने का माध्यम मात्र है। तुम समझते हो, प्रजा मात्र कीट पतंग है। पर दशरथ, आज मैं तुम्हें बताने आया हूँ कि हमारी रक्षा कर तुम हम पर कोई कृपा नहीं करते। यह तुम्हारा कर्तव्य है। आज तुम उससे विमुख हो रहे हो तो मैं कुशिकानंदन विश्वामित्र तुम्हारे सामने स्पष्ट कर देता हूँ कि हम अनासक्त बुद्धिजीवियों में तुम्हारे जैसे अनेक शासकों के निर्माण की क्षमता है। मैं किसी भी स्वस्थ क्षत्रिय को दिव्यास्त्रों का ज्ञान देकर सम्राट दशरथ बना सकता हूँ। मैं प्रतिज्ञा करता हूँ। शांत हों भरत श्रेष्ठ, वशिष्ठ सारे वार्तालाप में पहली बार बोले, आप कोई प्रतिज्ञा न करें। सम्राट के प्रति उदार हों। सम्राट अपने वचन से पीछे नहीं हट रहे। वे स्वयं अपनी चतुरंगिनी सेना लेकर आपकी रक्षा हेतु जाने को प्रस्तुत हैं। किंतु आप राजकुमार राम को ही ले जाना चाहें तो ले जाएँ। सम्राट बाधा नहीं देंगे। उनके संकोच का कारण पुत्र के प्रति मोह ही है, कर्तव्य शून्यता नहीं। मैं राम आपको सौंपता हूँ, किंतु गुरुदेव, दशरथ के मुंह से निःश्वास निकल गया। उद्विग्न न हो सम्राट। वशिष्ठ ने उन्हें सांत्वना दी और फिर विश्वामित्र से संबोधित हुए। मैं आपके यश की रक्षा हेतु दस दिनों के लिए राम आपको सौंपता हूं, किंतु आप मुझे वचन दें कि उसकी रक्षा के लिए आप उत्तरदायी होंगे और राजकुमार को सकुशल सम्राट को लौट आना आपका कर्तव्य होगा। मुझे स्वीकार है, विश्वामित्र बोले। दशरथ का बूढ़ा मन समझ नहीं पा रहा था कि वे हंसें या रोएं। वे तो वचन हार ही चुके थे। अब गुरु वशिष्ठ भी राम को दे देने के लिए प्रतिश्रुत हो गए थे। पर गुरुदेव ने स्पष्ट कर दिया था कि अवधि केवल दस दिनों की होगी और उसकी रक्षा का दायित्व विश्वामित्र का होगा। क्या वे मान लें कि दस दिनों के पश्चात राम सुरक्षित लौट आएंगे? क्या यह संभव है? और यदि ऐसा न हुआ तो वे गुरु वशिष्ठ से क्या कहेंगे? दशरथ का मन कहीं अपने आप से ही खींच उठा था। उन्हें इस प्रकार आतुर होकर वचन देने की क्या जल्दी थी और उन्हें सत्यवादी बनकर ही क्या करना है? क्यों नहीं वह स्पष्ट कह सकते कि वे राम को आर्शी के साथ नहीं भेजेंगे? पर गुरु वशिष्ठ ने शायद राम को बुला भी भेजा था। दशरथ अपने भीतर ही कहीं बहुत टूट चुके थे।